नमस्कार, मैं वैभव आपका अपने चैनल Nib-N-Nob पर स्वागत करता हूँ। ये चैनल टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट को डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो शेयर करें, क्योंकि मेरा मोटो ही है क्वालिटी एजुकेशन सबका अधिकार। और अगर आप सारे सिलेबस को कवर करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सारे मेरी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। अब आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं।
तो स्टूडेंट्स, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस चैप्टर का एक्सरसाइज जो 3.3 है, वैसे मैं बेस बना के चल रहा हूँ NCERT की बुक को, लेकिन मैं जो NCERT की बुक में कवर नहीं हो पाए क्वेश्चंस वो भी ये एक्सरसाइज ख़त्म कराने के बाद करवाऊंगा और वो तुम्हें अपने आप पता लग जाएगा। तो पहले हम एक्सरसाइज 3.3 NCERT की ख़त्म करेंगे, उसके बाद एडिशनल क्वेश्चंस भी इसके ऊपर करेंगे। तो NCERT की जो एक्सरसाइज है 3.3, उसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? वो है prove that sine square pi by six plus cos square pi by three minus tan square pi by four is equal to minus one by two. ये क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करना है? हम पहले लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे। Left hand side is equal to sine square pi by six plus cos square pi by three minus tan square pi by four. अब स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन वेरी वेरी इजी, ये बहुत इजी क्वेश्चन है, क्योंकि अगर तुम्हें ये रेडियंस में जो एंगल है ये डिग्रीज में बता दिए जाएं तो अगर तुम टेंथ क्लास में भी होते तब भी इसको सॉल्व कर लेते। कैसे कर लेते? देखो, पाई बाय सिक्स एंगल होता है thirty degree, pi by three होता है सिक्सटी डिग्री और पाई बाय फोर होता है फोर्टी फाइव डिग्रीज। तो pi by six, sine pi by six यानी साइन थर्टी, इसकी क्या वैल्यू होती है? साइन थर्टी की वैल्यू अगर तुम वो टेबल याद करो जो तुम बनाते होते थे एंगल्स और टी रेशियोज की वैल्यूज का, तो साइन थर्टी होता है वन बाय टू। तो साइन थर्टी का ये स्क्वायर है तो वन बाय टू का square plus cos pi by three यानी कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू भी होती है वन बाय टू और उसका स्क्वायर है cos square minus Tan square pi by four यानी tan forty five tan forty five one होता है और टेन का स्क्वायर तो ये कितना हो गया? One by four plus one by four minus one तो फोर एलसीएम आ गया। One plus one minus four क्योंकि वन अपॉन वन है तो इन दोनों में तो कोई चेंज नहीं आएगा यहाँ पे, क्योंकि इनका डिनोमिनेटर फोर ही है और एलसीएम भी फोर है। लेकिन इसका डिनोमिनेटर वन है तो इसलिए क्या होगा कि जो हमारा एलसीएम है फोर वो इस नंबर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये कितना हो गया? Two minus four upon four तो एल एच एस कितना आ गया? Minus two upon four cancel out होके माइनस वन बाय टू। तो हमारे पास क्या रिज़ल्ट आया? L H S is equal to R H S. तो प्रूव हो गया क्वेश्चन। तो ये देखो, काफ़ी आसान क्वेश्चन था। अब अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टू में हमने क्या प्रूव करना है? उसका हम लेफ़्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। क्वेश्चन नंबर टू की लेफ़्ट हैंड साइड है two sine square pi by six plus cosecant square seven pi by six multiplied by cos square pi by three. और इसको हमने इक्वल प्रूव करना है थ्री बाय टू के। जो क्वेश्चन है, उसमें हमें इसकी वैल्यूज़ निकाल के प्रूव करना है कि ये थ्री बाय टू के बराबर है। तो अगेन फ़र्स्ट क्वेश्चन की तरह sine thirty degree, sine thirty degree one by two होता है तो इसका स्क्वायर हो गया प्लस। अब यहाँ पर कोसीकेंट पाई बाय सिक्स होता तो बात ठीक थी, लेकिन यहाँ पर है cosecant seven pi by six. तो थोड़ा सा हम रफ वर्क करें, चलो थोड़ा सा रफ वर्क एक अलग पेज पे हम करते हैं। मैं एक अलग पेज निकाल लेता हूँ रफ वर्क के लिए और उस पर हम इसकी वैल्यू देखते हैं कि कितनी आएगी। हमारे पास हमें वैल्यू चाहिए cosecant seven pi by six की। तो सेवन पाई बाय सिक्स देखो, या तो तुम इसको डिग्रीज में कन्वर्ट कर लो, तब भी ये क्वेश्चन इजी हो जाएगा। अगर डिग्रीज में कन्वर्ट नहीं करना और इसी तरह सॉल्व करना है तो एक बात याद रखो, अगर ऊपर वाला नंबर एक बड़ा है, मतलब एक्चुअल डिवीज़न की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये बात अगर समझ लोगे, अगर ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से एक बड़ा है तो ये हो जाएगा pi plus pi by six. वैसे डिवाइड करके भी यही आ जाता होता है, कैसे आता है देख लो, वो भी दिखा देता हूँ मैं। सेवन को हमने सिक्स से डिवाइड किया, पाई तो साथ में मल्टीप्लाइड रहेगा ही, सिक्स वन द सिक्स आ गया वन। तो सेवन बाय सिक्स को मैं लिख सकता हूँ one plus one by six. अब यहाँ पाई है तो इसके साथ भी पाई होगा, तो ये ब्रैकेट खुल जाएगी, pi plus pi by six. तो pi plus pi by six मैंने क्वाड्रेंट्स समझाए थे पिछले वीडियोस में तुमको, क्वाड्रेंट्स और टी रेशियोज की वैल्यूज। तो उसमें मैंने क्या बताया था कि कोसीकेंट पाई प्लस, यानी पाई प्लस का मतलब है 180 प्लस, यानी थर्ड क्वाड्रेंट, ये एंगल चला गया थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट चला गया और कोसीकेंट की वैल्यू देख रहे हैं तो कोसीकेंट जो होता है थर्ड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में सिर्फ टेन और कॉट ही पॉजिटिव होते हैं, तो माइनस लगेगा। और टी रेशियो चेंज होगी कि नहीं होगी? नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये 180 डिग्री है, यानी पाई रेडियंस है, तो ये हो जाएगा minus cosecant pi by six, ये हो जाएगा। अब कई स्टूडेंट्स कह सकते हैं sir cosecant pi by six की वैल्यू हमें याद नहीं, क्योंकि हमें तो साइन पाई बाय सिक्स की वैल्यू याद है। कोई बात नहीं, इसे one minus one upon sine pi by six लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि कोसीकेंट जो है वो क्या है, कोसीकेंट साइन का रेसिप्रोकल होता है, और साइन पाई बाय सिक्स हमें पता है, साइन पाई बाय सिक्स मतलब साइन थर्टी डिग्री, तो minus one upon one by two means minus two, ये वैल्यू आ गई माइनस टू। तो cosecant seven pi by six की वैल्यू माइनस टू है। चलो आगे बढ़ाते हैं इस क्वेश्चन को, हम इसको लिखेंगे माइनस टू, ये आ गया माइनस टू का स्क्वायर इंटू, अब कॉस पाई बाय थ्री यानी cos sixty degree, cos sixty degree कितना होता है अगेन वन बाय टू और इसका स्क्वायर। तो हमारे पास क्या आ रहा है अब यहाँ पे two into one by four plus four into one by four, ये फोर हो गया, ये भी फोर हो गया, अब ये तो कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, तो हमारे पास आ गया half plus one is equal to three by two, जो कि हमें प्रूव करने के लिए कहा गया था कि ये राइट हैंड साइड पे थ्री बाय टू ही था क्वेश्चन में। तो therefore L H S is equal to R H S, ये हमने प्रूव कर दिया क्वेश्चन नंबर टू। इसी तरह क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर स्टूडेंट्स तुम खुद कर सकते हो, उसमें angle five pi by six होगा या कोई और एंगल होगा तो वो तुम अपने आप सॉल्व करके देख सकते हो। इसी तरह से डिग्रीज में कन्वर्ट करके मैं तुम्हारे लिए छोड़ रहा हूं क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर। अब मैं चलता हूं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है question number five. Question number five question है find the value of first part sine 75 degree, second part tan 15 degree. ये हमने सॉल्व करना है। तो हमने सोल्यूशन स्टार्ट किया। First part sine 75 degree. तो साइन 75 डिग्री अभी तक तो तुमने कौन कौन से एंगल देखे थे? अभी तक तुमने एंगल देखे थे डिग्रीज में 0, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री। इनकी वैल्यूज तो तुम्हें पता थी, लेकिन अब हमारे पास है 75 डिग्री। इसकी वैल्यू कैसे निकाली जाए? तो तुम ये देखो, इन दोनों के प्लस, इन दोनों एंगल्स को प्लस करोगे तो 75 डिग्री आ जाएगा। तो हम यहीं से अपना क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। इसको हम लिख सकते हैं 45 प्लस 30 degrees, sine 45 plus 30, 45 plus 30 75 हो गया। अब तुम्हें एक फॉर्मूला याद होगा साइन ए प्लस बी का। तो साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या था? वो था sine A cos B plus cos A sine B. एक बार फिर देख लो फॉर्मूला क्या था साइन ए प्लस बी का। ये एंगल ए है, ये एंगल बी है, तो A B A B, sine A cos B plus cos A sine B. अब साइन 45, कॉस 30, कॉस 45, साइन 30, इनकी वैल्यू तो हमें पता ही है। साइन 45 कितना होता है? 1 अपॉन रूट टू। कॉस 30 कितना होता है? 1 अपॉन टू प्लस कॉस 45 कितना होता है? 1 अपॉन रूट टू। और साइन 30 कितना होता है? अगेन 1 अपॉन टू। अरे हाँ, एक गलती मेरे से हो गई, कॉस 30 होता है रूट थ्री बाय टू, तो यहाँ रूट थ्री बाय टू आएगा। हाँ, sine 45 1 by root two, cos 30 root three by two plus cos 45 1 by root two और साइन 30 1 बाय टू। तो अगला स्टेप तो अब तुम जानते ही हो क्या होगा। देखो root three by two root two plus one by two root two, दोनों का एलसीएम सेम है तो ऊपर वाले नंबर जुड़ जाएँगे, तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा therefore sine 75 degree is equal to root three plus one upon two root two. तो ये हमारा आंसर आ गया। समझ में आ गया क्वेश्चन? आई थिंक समझ में आ गया होगा, कोई खास मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। चलो अब हम अगले पार्ट पे चलते हैं। कौन सा पार्ट है वो? ये वाला, टेन फिफ्टीन डिग्रीज।
तो tan 15 डिग्रीज कैसे फाइंड आउट करना है? Second part tan 15 degree कैसे आ सकता है? देखो, दोबारा से हम वही देखते हैं। अब ये दोनों को प्लस किया था तो 75 आया था, और इन दोनों का अगर डिफरेंस देखोगे तो 15 आ जाएगा। देखो 45 माइनस थर्टी is 15 degree, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं tan 45 माइनस 30। अब tan A माइनस बी का फॉर्मूला याद करो students, tan A minus B, तो tan A माइनस बी कितना होगा, कितना था tan A minus tan B upon one plus tan A tan B. ठीक है, समझ आ गया? देख लो एक बार फिर से formula, tan A minus B, A angle है 45 डिग्री, बी एंगल है 30 डिग्री, तो tan A minus B, tan A minus tan B upon one plus tan A tan B. अब tan 45 होता है 1 और tan 30 डिग्री होता है 1 upon root three whole upon one plus one into one by root three. एक बात का फिर ध्यान रखना स्टूडेंट्स, ये जो मेन डिवीजन की लाइन है ये लंबी लगाना, वरना कंफ्यूजन हो जाती होती है। तो अब न्यूमरेटर अलग पी बाई क्यू फॉर्म में है और डिनोमिनेटर अलग पी बाई क्यू फॉर्म में है, तो हमें न्यूमरेटर में अलग एलसीएम लेना पड़ेगा और डिनोमिनेटर में अलग एलसीएम लेना पड़ेगा। तो हमें दिखाई दे रहा है कि दोनों का एलसीएम सेम ही होने जा रहा है, रूट थ्री। तो root three minus one upon root three divided by root three plus one upon root three. इस स्टेप में तुमने देखा होगा कि मैंने इक्वल टू पहले नहीं लगाया। क्यों? क्योंकि अगर इक्वल टू मैं पहले यहां लगा देता तो ये स्टेप अजीब सा लगता। इक्वल टू मैं अब लगा रहा हूं क्योंकि मुझे पता था कि ये वाला step P by Q upon P by Q form में होने वाला है। तो इक्वल टू मेरा कहां आएगा ये मैं एग्जैक्टली नहीं कह सकता था, इसलिए मैंने इक्वल टू बाद में लगाया। और इक्वल टू बाद में लगाने की वजह से देखो कितना मेरा जो स्टेप है कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड और समझ आने लायक बन गया। अदरवाइज कंफ्यूजन भी हो सकती थी देखने में। तो तुमने भी लिखने में इसी तरह से ध्यान रखना है। अब देखो दोनों के एलसीएम सेम है, कैंसिल हो गए, और क्या रह गया, root three minus one upon root three plus one. तो हमारे टेन फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू क्या आ गई, root three minus one upon root three plus one. हाँ, ये और बात है कि कई बार बुक्स में आंसर इससे अलग दिया हुआ होता है। वो अलग क्या होता है कि अगर हम इसको रैशनलाइज कर दें root three minus one upon root three minus one और उसके बाद जो वैल्यू निकालें तो वो वैल्यू भी काउंट होती है, लेकिन ये आंसर भी करेक्ट है, ये भी गलत नहीं है, क्योंकि तकरीबन हम जो भी वैल्यू निकालते हैं टेन साइन कॉस की एंगल्स की टी रेशोज की, उसमें डिनोमिनेटर में हमें इरेशनल नंबर रूट टू या रूट थ्री देखने को मिल ही जाता है, इसलिए ये आंसर भी करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव के जो दो पार्ट्स मैंने किए हैं, इनको देखने के बाद जो एडिशनल क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं अभी बता रहा हूं तुमको, वो क्या हो सकते हैं। देखो, हमारे पास तीन एंगल हैं, 45 डिग्री, 30 डिग्री और 60 डिग्री। इनको अगर आपस में जोड़ा या माइनस किया जाए तो एक तो एंगल बनता है 15 डिग्री का, एक बनता है 75 डिग्री का, जो कि हमने देखा वो इन दोनों का था। अब 60 और 45 को जोड़ोगे तो बनेगा एंगल 105 डिग्री का। 60 माइनस थर्टी करोगे तो 30 आ जाएगा, 60 माइनस 45 करोगे तो 15 आ जाएगा, जो कि है। तो स्टूडेंट्स, ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारे पास तीन टी रेशोज हैं जो कि हम मेनली वैल्यूज जिसकी देखते हैं, साइन, कॉस और टेन। तो sine 15 degree, sine 75 degree, sine 105 degree, ये तीन क्वेश्चन बन गए। फिर cos 15 degree, cos 75 degree, cos 105 degree, तीन क्वेश्चन और बन गए, छह हो गए। फिर tan 15 degree, tan 75 degree और tan 105 डिग्री, तीन क्वेश्चन और हो गए। यानी टोटल कितने क्वेश्चन बन जाते हैं ये इस टाइप के? नाइन क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो मैं लिखूं किस किस की वैल्यू तुम निकाल सकते हो? देखो शुरू करते हैं, sine 15 degree, sine 75 degree, sine 105 degree, फिर cos 15 degree, cos 75 degree, cos 105 degree, फिर tan 15 degree, tan 75 degree, tan 105 degree, जिसमें से कि तुम दो क्वेश्चंस कर चुके हो, एक ये और एक ये, बाकी सात क्वेश्चन तुम कर सकते हो। कैसे? देखो 15 डिग्री को तुम लिख लो 45 माइनस थर्टी, 75 को लिख लो 45 प्लस थर्टी और 105 डिग्री को लिख लो 60 प्लस 45 डिग्री। बस ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्मूले को यूज करके तुम ये सातों क्वेश्चन कर सकते हो। तो ये समझ लो कि आज प्रैक्टिस के लिए ये क्वेश्चंस हैं तुम्हारे लिए जो कि तुमने करने हैं, अपने आप करके देखने हैं। और आंसर कहां से चेक करोगे? आंसर चेक करने के लिए आजकल कोई खास मुश्किल काम नहीं है, बहुत सारे हमारे पास जो वो हैं वेज एंड मीन्स हैं। तुम अगर गूगल पे ट्राई करोगे कि what is the value of sine fifteen ठीक है, वो डेसिमल्स में बताएगा ज़ीरो पॉइंट समथिंग तो तुम इसकी एक्चुअल वैल्यू भी तो निकाल सकते हो। जैसे कि टेन फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू तुम गूगल से पूछोगे तो वहाँ पर तुमको कोई वैल्यू दे देगा वो ज़ीरो पॉइंट समथिंग तो तुम रूट थ्री और रूट थ्री की वैल्यू यहाँ पुट करके कैलकुलेटर में इसको सॉल्व भी कर लो, तुम्हें पता लग जाएगा तुम्हारा आंसर ठीक है कि नहीं। तो तुम इसके आंसर चेक भी कर सकते हो। तो ये क्वेश्चन तो हमने कर लिए। अब आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, question number six. Question number six में हमने प्रूव करना है, prove that cos pi by four minus x cos pi by four minus y minus sine pi by four minus x sine pi by four minus y, ये लेफ़्ट हैंड साइड है और प्रूव क्या करना है इसको, is equal to sine x plus y, ये प्रूव करना है। देखो ये लेफ़्ट हैंड साइड है इज इक्वल टू ये राइट हैंड साइड, तो ये कैसे प्रूव हम कर सकते हैं। सोल्यूशन में हमने स्टार्ट किया लिखना left hand side is equal to cos pi by four minus x cos pi by four minus y minus sine pi by four minus x sine pi by four minus y. मैंने क्या किया, मैंने लेफ्ट हैंड साइड लिख ली। अब इस लेफ्ट हैंड साइड को अगर तुम ध्यान से देखोगे और pi by four minus x एक ये एंगल है, इसको ए कहोगे, और pi by four minus y ये दूसरा एंगल है, इसे बी कहोगे, तो ये बन जाएगा cos A cos B minus sine A sine B. Cos A cos B minus sine A sine B, ये किस चीज का फॉर्मूला था? ये था कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला, अगर तुम्हें याद हो। तो क्या बन गया, cos A plus B, cos A plus B, cos A cos B minus sine A sine B. तो पाई बाय फोर और पाई बाय फोर जुड़ के कितना हो जाएगा, पाई बाय फोर होता है forty five, forty five plus forty five ninety होता है ना, तो ये पाई बाय टू बन जाएगा माइनस एक्स माइनस वाई। ठीक है, इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, देखो राइट हैंड साइड पे हमको x प्लस वाई चाहिए, यानी कि x और y का दोनों का साइन जो है वो सेम चाहिए और पॉजिटिव चाहिए। तो हम क्या करेंगे, पाई बाय टू माइनस, यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेंगे, x plus y. देखो ये बन गया pi by two minus x minus y को हमने क्या लिख लिया, pi by two minus common x plus y. तो ये कैसे बन गया, cos 90 minus theta, cos 90 minus theta होता है साइन थीटा, तो ये आ गया साइन एक्स प्लस वाई, और इस तरह से ये चार स्टेप्स में प्रूव हो गया। देखो तो therefore L H S is equal to R H S prove हो गया। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी सॉल्व हो गया। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है prove that tan pi by four plus x upon tan pi by four minus x equal to one plus tan x upon one minus tan x whole square. तो इस क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले मैं एक और फॉर्मूला तुम्हें बताना चाहूंगा। वो फॉर्मूला है tan pi by four plus x के लिए। देखो tan pi by four one होता है ना, तो tan ए प्लस बी में अगर tan a pi by four हो जाए तो वो वन हो जाएगा, तो one plus tan x upon one minus tan x हो जाएगा। क्यों? क्योंकि tan pi by four plus tan x upon one minus tan pi by four tan x, तो टेन पाई बाय फोर की वैल्यू वन है, वो लिखने की जरूरत नहीं है मल्टीप्लाई में, टेन एक्स आ गया। तो ऐसे ही अगर यहाँ माइनस लगा हुआ हो तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा। तो इस तरह से ये दोनों फॉर्मूले जो हैं वो टेन में यूज होते हैं हमारे, और वो दोनों फॉर्मूले अब यहाँ यूज होंगे। देखो ये tan pi by four plus x है, ये tan pi by four minus x है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ सोल्यूशन। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लिखूंगा tan pi by four plus x upon tan pi by four minus x. दोनों के लिए मैंने फॉर्मूला लगाना है, मैं लगा रहा हूं। तो one plus tan x upon one minus tan x whole upon one minus tan x upon one plus tan x. देखो स्टूडेंट्स, अब मैंने क्या किया, अब मैंने, मेरे से थोड़ी सी गलती ये हो गई कि मैंने इक्वल टू पहले लगा दिया स्टेप लिखने से पहले, जबकि मुझे पता था कि ये जो टर्म होने वाली है ये p by q upon p by q form में है। तो देखो इक्वल टू थोड़ा सा ऊपर हो गया ना मेन डिवीजन से, जबकि इक्वल टू यहां होना चाहिए, हमको सबको पता चल रहा है ये। तो इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी इस तरह की टर्म होने वाली हो तो पहले इक्वल टू मत लगाओ, बाद में लगाओ। और ये मेन डिवीजन की लाइन लंबी करने की वजह से मुझे ये समझ में आ रहा है कि मेन न्यूमरेटर कौन सा है और मेन डिनोमिनेटर कौन सा है। अदरवाइज मैं कैसे कंफ्यूज हो सकता हूं, मैंने पहले भी बताया था, अब दोबारा बता देता हूं कि मान लो हमारे पास ये टर्म लिखी हुई है, तुम इसको क्या मानोगे बताओ? तुम इसको two by three upon five मानोगे या इसे टू बाय थ्री बाय फाइव मानोगे, दोनों की वैल्यू अलग अलग है। हाँ, अगर मैं ऐसे कर दूं तो तुम्हें पता है कि ये ये वाली टर्म है, तो इसलिए मेन डिवीजन की लाइन लंबी ही होनी चाहिए, तभी हमें कंफ्यूजन नहीं होती। तो चलो खैर, अब डिनोमिनेटर में जो फर्दर डिनोमिनेटर होता है वो ऊपर न्यूमरेटर में चला जाता है, और न्यूमरेटर में जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट होता है वो मेन डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है, हमें ये चीज पता है। तो यहां पे क्या बन जाएगा, वन प्लस टेन एक्स ये वाला, अब सबसे नीचे जो लिखा है वो भी ऊपर चला जाएगा, one plus tan x whole upon one minus tan x जो पहले से डिनोमिनेटर में था वो, और अब न्यूमरेटर में जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है वो भी मेन डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई हो गया। तो देखो अब ये क्या बन गया, ये हमारे पास बन गया one plus tan x upon one minus tan x का होल स्क्वायर। तो हमारा आंसर आ गया, therefore L H S equal to R H S. तो ये क्वेश्चन हमारा इस तरह से हो गया सॉल्व। तो ये सेवन क्वेश्चंस हो गए। और अब और क्वेश्चन इसका कैसे हो सकता है, इसी का रेसिप्रोकल यहां पे मैं एक और क्वेश्चन बता रहा हूं प्रैक्टिस के लिए, आज कर लेना। इसी का रेसिप्रोकल उल्टा कर दो, इस टर्म को ऊपर ले जाओ, इस टर्म को नीचे ले आओ, तो प्रूफ भी इसका उल्टा ही हो जाएगा। तो इस तरह से भी तुम एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए तैयार कर सकते हो। तो चलो क्वेश्चन नंबर एट्थ लेते हैं। अब क्वेश्चन नंबर एट्थ क्या है, क्वेश्चन नंबर एट्थ हमने प्रूव करना है, prove that cos pi plus x cos of minus x whole upon sine pi minus x cos pi by two plus x, इसको प्रूव करना है equal to cot square x. तो हमने ऑब्वियसली अब कैसे स्टार्ट करना है, लेफ्ट हैंड साइड से। हमने लेफ्ट हैंड साइड जो है वो पहले एज इट इज लिखनी है, cos pi by pi plus x cos minus x upon sine pi minus x cos pi by two plus x is equal to cos pi plus x क्या होगा, पाई कौन सा एंगल है, 180 डिग्री, तो 180 डिग्री प्लस एक्स का कौन से क्वाड्रेंट में चला जाएगा, ये चला जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट में। तो थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू नेगेटिव होती है, और क्योंकि 180 प्लस माइनस हो रहा है तो कॉस कॉस ही रहेगा, तो आंसर आएगा माइनस कॉस एक्स।
अब cos of minus theta is cos theta, ये तुम जानते हो, तो ये कॉस एक्स हो जाएगा क्योंकि ये फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल है, upon sine pi minus x, pi minus x यानी 180 माइनस एक्स यानी कि सेकेंड क्वाड्रेंट, तो टी रेशो भी चेंज नहीं होगी और माइनस भी नहीं लगेगा, प्लस का साइन रहेगा। अब cos pi by two plus x, pi by two आने की वजह से कॉस जो है वो साइन में बदल जाएगा, टी रेशो चेंज हो जाएगी और ये टर्म माइनस की भी हो जाएगी क्योंकि pi by two plus x यानी कि 90 प्लस एक्स, 90 से बड़ा एंगल सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंच गया ये, तो सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू नेगेटिव होती है, तो ये आ जाएगा माइनस साइन एक्स। तो हमारे पास क्या आ गया, minus cos square x upon minus बाहर, ये माइनस बाहर आ गया। अच्छा, ये ब्रैकेट जरूर लगानी है स्टूडेंट्स, अगर ये ब्रैकेट ना लगाओ तो ये हमें क्या दिखाई देगा, sine x minus sine x, तो गलती से हम इसको कैंसिल आउट करके जीरो भी बना सकते हैं, जो कि कभी भी नहीं है इस क्वेश्चन में। तो साइन स्क्वायर एक्स माइनस से माइनस कट गया, कॉस अपॉन साइन कितना होता है कॉट, तो उनका स्क्वायर है तो कॉट स्क्वायर हो जाएगा। तो देखो ये प्रूव हो गया हमारा राइट हैंड साइड के बराबर, therefore left hand side is equal to right hand side. तो ये हो गए हमारे आठ क्वेश्चन। अब हम अगले, अ, क्लास में इससे अगले क्वेश्चन कराएंगे। और याद रखना स्टूडेंट्स, जो आज मैंने तुम्हें क्वेश्चन करने के लिए बताए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन, देखो फिर दिखा देता हूं। मैंने ये दो सॉल्व किए थे, बाकी ये जो सेवन है ये अपने आप करने हैं और इनके आंसर्स तुम गूगल से चेक कर ही सकते हो। गूगल से कैसे चेक कर सकते हो, देखो जैसे कि ये क्वेश्चन का आंसर आया हुआ है, इसको डेसिमल में सॉल्व करो, कैलकुलेटर से इजीली हो जाएगा। और गूगल पे टेन फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू भी देखो, दोनों आंसर सिमिलर आएंगे, सेम आएंगे, तो आंसर सही होगा तुम्हारा। तो तुम इनके आंसर चेक भी कर सकते हो। तुमको और क्वेश्चन मैंने बना के दे दिए। और एक क्वेश्चन और कौन सा अपने आप करने के लिए कहा है, देखो ये वाला क्वेश्चन जो है इसका रेसिप्रोकल कर लो इधर, तो इसका भी इधर रेसिप्रोकल हो जाएगा, ये भी तुमने करना है। तो ये एट क्वेश्चंस मैंने कराए हैं तुमको और एट क्वेश्चंस ही तुम्हारे लिए और आज प्रैक्टिस के लिए हैं, तो ये तुमने आज करने हैं। बाकी क्वेश्चंस हम अगले, अ, क्लास में लेंगे। और NCERT के क्वेश्चंस के अलावा भी मैं कई क्वेश्चंस कराऊंगा, एडिशनल क्वेश्चंस, अ, उसका टाइटल होगा वीडियो का, तो वो तुमने फॉलो करना है। तुमको किसी भी महंगी किताब को खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मैं तुमको श्योर करता हूं। तुम्हें जरूरत ही नहीं पड़ेगी, तुमको नहीं लगेगा कि, अ, ऐसा भी हो गया कि भाई मैंने प्रैक्टिस के लिए एनफ क्वेश्चन तुम्हें नहीं दिए, तो वो तुम्हें मिलते रहेंगे। बस एक तुम फॉलो करो अपनी टेक्स्ट बुक और अगली क्लास में मिलते हैं। तब तक best of luck, thank you.